हेलो ट्रेडर, स्वागत है आप सभी का Bank Nifty Nifty के एक और एनालिसिस वीडियो में। सबसे पहले हम Bank Nifty का करेंगे एनालिसिस, उसके बाद हम Nifty का करेंगे एनालिसिस। आगे बढ़ने से पहले आज के मार्केट को समझेंगे कि आज के मार्केट में हमें किस तरीके से काम करना था कल के एनालिसिस के आधार पर। आज हमने आपको टेलीग्राम पर अपडेट दिया था कि Bank Nifty का क्या डायरेक्शन हो सकता है। हमने वहाँ पर आपको क्लियर बताया कि आज का डायरेक्शन जो है क्लियर नहीं है, मार्केट कल के एनालिसिस के आधार पर आज टाइम करेक्शन में रहेगा। इसके बाद जो चौवन हज़ार का जो साइकोलॉजिकल लेवल है उसके ऊपर नीचे ये घूमेगा, मतलब जो ये चौवन हज़ार का जो साइकोलॉजिकल लेवल है पहले उसको ब्रेक करेगा, फिर सस्टेन नहीं करेगा, नीचे आएगा, फिर ब्रेकडाउन करेगा, फिर ऊपर जाएगा। इस तरीके से ये ऊपर नीचे ये चौवन हज़ार के आसपास चलता रहेगा और एक रेंज क्रिएट करेगा, मतलब टाइम करेक्शन रहेगा। ठीक है, हमने आज आप पोल डाला जिसमें अड़तीस परसेंट लोगों ने नो ट्रेडिंग डे बनाया, आज अट्ठाईस परसेंट लोगों ने प्रॉफिट किया, चौंतीस परसेंट लोगों ने आज लॉस किया। ठीक है, तो लॉस करने वालों की संख्या ज़्यादा है क्योंकि वो लोग ट्रेंड को ट्रेड नहीं करते होंगे और कहीं भी पोजीशन बनाने की कोशिश करते हैं तो उनके साथ ऐसा ही होगा। ठीक है, तो अब चलिए समझते हैं कि अब आगे की क्या प्लानिंग रहेगी, आगे किस तरीके से हमें काम करना है। तो यहाँ पर हम लोग सबसे पहले जो कल हमने जो एनालिसिस किया था उस एनालिसिस में हमने एक डिटेल एनालिसिस किया था और उस डिटेल एनालिसिस में हमने क्लियर आपके साथ जो है डिस्कस किया था कि Bank Nifty का ये एक इम्पल्सिव वेव है, ये हमारा करेक्टिव वेव है, ये पूरा इम्पल्सिव वेव है। इसके बाद ये पूरा एरिया जो रहेगा इधर कहीं ये एक टाइम करेक्शन में जाएगा, मतलब इम्पल्सिव वेव के बाद मार्केट एक रेंज क्रिएट करने की कोशिश करेगा। तो हम लोग अभी इस रेंज में सपोर्ट और रेजिस्टेंस को ट्रेड करने वाले हैं, या फिर ये टाइम करेक्शन लेगा, या फिर इस इम्पल्सिव वेव का पूरा फिफ्टी परसेंट का यहाँ पर प्राइस करेक्शन होने वाला है, जो कि बावन हज़ार तीन सौ का लेवल आ रहा था। यहाँ पर आप फिबोनाची लेवल ड्रॉ करेंगे तो इसका फिफ्टी परसेंट यहीं कहीं आ रहा था। नीचे एक साइकोलॉजिकल लेवल है बावन हज़ार का। यहाँ पर अगर कोई बुलिश कैंडल जो है बुलिश प्राइस एक्शन क्रिएट करेगा, कैंडल स्टिक्स में नहीं, हम बुलिश प्राइस एक्शन पे जाएंगे। इसके बाद हम एक नए वापस इंपल्सिव वेव को ट्रेड करेंगे जो कि हमारा एक लास्ट वेव रहेगा। देखिए एक दो तीन और ये करेक्शन आएगा तो चार, ये पाँच। तो ये करेक्शन वाले फेज में अगर हम हैं तो वहाँ पर आ, मार्केट टाइम करेक्शन में जाता है या फिर प्राइस करेक्शन में जाता है। ठीक है, तो ये पूरा एक अप ट्रेंड का इंपल्सिव वेव मिल चुका है और इसमें ही बहुत लोग जो है अब करेक्शन अगर करेगा मार्केट, इसी करेक्शन में लोग बहुत लोग ट्रैप होते हैं, वापस नया इंपल्सिव वेव बनेगा तो उसमें इंटर नहीं करते हैं, ऐसा ही होता है। तो पहले हम क्या करते हैं, मार्केट का ट्रेंड आइडेंटिफाई करते हैं, इसके बाद हम वेब देखते हैं मार्केट कौन से वेब में है, इसके बाद हम अपना डिसाइड जो है डिसीजन लेते हैं कि हमें कहाँ पर काम करना है। तो इंपल्सिव वेव के बाद मार्केट कौन से वेब में भी आएगा, या तो प्राइस करेक्शन में या फिर यहाँ पर टाइम करेक्शन में। ठीक है, तो अब जो भी यहाँ पर हम ट्रेड करेंगे वो हम करेक्शन में रहेंगे। तो करेक्शन में automatic trend is your friend. तो जब करेक्शन वाले वेब में अगर काम करेंगे तो टाइम वाले में तो हम सपोर्ट रेजिस्टेंस को देख करके करेंगे, अगर प्राइस का लेगा तो हम वहाँ पर भी जो है रिस्क कम लेंगे, मतलब लॉट साइज कम करके चलेंगे। ठीक है, और यहाँ पर आ, आ, ये हमारे लिए वीकली रेजिस्टेंस है, इसके बाद ये हमारे लिए वीकली सपोर्ट है और आप देख रहे हैं कि मार्केट वीकली रेजिस्टेंस पर ही होल्ड कर रहा है। तो अगर यहाँ पर टाइम बिता करके अगर होल्ड करता है तो वापस हमें टाइम करेक्शन के बाद एक नया इंपल्सिव वेव मिलेगा, ये फाइनल रहेगा, या फिर प्राइस करेक्शन के बाद एक नया इंपल्सिव वेव मिलेगा, ये हमारा फाइनल रहेगा। ठीक है, चलिए अब हमें पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे आकर के आगे की जो है प्लानिंग हम लोगों ने देख लिया, कल कैसे काम करना है उसको समझ लेते हैं। ठीक है, कल कैसे काम करना है, कल रहेगा मंथली expiry. तो Bank Nifty के मंथली expiry में हमें कैसे काम करना है, तो आज का जो हाई है, हाई हमारा कहाँ है, चौवन हज़ार दो सौ बीस के आसपास, मतलब यहाँ पर जो इसने हाई लगाया हुआ है ये हमारे लिए आज का रेजिस्टेंस रहेगा। ठीक है, और सपोर्ट जो हमारे लिए रहेगा, जहाँ पर प्राइस यहाँ पर सपोर्ट लिया है, यहाँ पर सपोर्ट लिया है, इधर सपोर्ट लिया है, वापस यहीं पर सपोर्ट लिया है, तो हमारे लिए क्या रहेगा, सपोर्ट रहेगा। अगर ये फ्लैट ओपन होगा तो समझ जाना कि यहाँ पर एक कोई भी हम लोग मोमेंटम को नहीं देखेंगे, क्योंकि ये एक जो है साइडवेज मोमेंटम रहेगा। यहाँ पर ऑप्शन सेलर का मार्केट हमें देखने को मिलेगा। तो हम लोग यहाँ पर लेते हैं कि तिरपन हज़ार आठ सौ से लेकर के चौवन हज़ार दो सौ के बीच में, दो सौ बीस जो भी एरिया है इसके बीच में हम लोग ऑप्शन जो है सेल करेंगे। ठीक है, ऑप्शन सेलर का मार्केट है तो ऑप्शन सेल करेंगे। ऑप्शन सेल कैसे करना है पहले उसको समझ लीजिए। ठीक है, option seller market, option seller market. ठीक है, अब इसके बीच में ऑप्शन सेलर का मार्केट है तो अगर फ्लैट ओपन होगा तो सपोर्ट पे आपको क्या करना है, तिरपन हज़ार तिरपन हज़ार आठ सौ के सपोर्ट को लेकर के आपको यहाँ पर पुट ऑप्शन राइट करना है ओटीएम के स्ट्राइक प्राइस के। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर आएगा तो आपको यहाँ पर रेजिस्टेंस पर कॉल ऑप्शन राइट करना है ओटीएम के स्ट्राइक प्राइस पे, और यहाँ पर आपको जो है क्लोजिंग इसके बीच में कहीं मिल जाएगा, आपको दोनों का प्रीमियम डीके मिलेगा अगर फ्लैट ओपन होगा तो। फ्लैट ओपन होने के बाद ठीक है, ऑप्शन बाइंग के लिए प्लान कब करना है, इस तरीके का एक जो है सपोर्ट यहाँ पर बदलता रहेगा मार्केट। जब रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा तो क्या करेगा, इस तरीके से सपोर्ट बदलेगा। ठीक है, और अगर ये क्या बोलते हैं, अगर सपोर्ट को ब्रेक करना होगा तो क्या करेगा, रेजिस्टेंस बदलेगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन मिलेगा और जैसे ही तिरपन हज़ार आठ सौ को ब्रेकडाउन करता है, यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, इस तरीके से सेल ऑन राइज फॉर्म पर काम करेंगे। ये हमारा रहेगा सेल ऑन राइज। ठीक है, तो यहाँ पर हम एंट्री कैसे करते हैं, हमें रिस्क लेना होता है। रिस्क कहाँ पर लेंगे, हम मार्केट का प्रोसेस देखेंगे, मार्केट का जो है आ, क्या बोलते हैं अपना सेटअप देखेंगे। तो हमारा अगर ये सेटअप पूरा सेल ऑन राइज का है तो हमें हमारे लिए रेजिस्टेंस इंपॉर्टेंट रहेगा, तो ये सपोर्ट हमारे लिए रेजिस्टेंस बदल जाएगा और तिरपन हज़ार नौ सौ पचास की क्लोजिंग का हमारा रिस्क रहेगा, मतलब एसएल रहेगा। टारगेट हम रख लेंगे यही तिरपन हज़ार दो सौ, तिरपन हज़ार, ठीक है, ये पूरा एरिया जो सपोर्ट है तिरपन हज़ार दो सौ से लेकर के तिरपन हज़ार तक का, ये हमारा टारगेट रहेगा, पूरा सेल ऑन राइज का रहेगा। अगर मार्केट फ्लैट ओपन करते ही अगर ये सपोर्ट बदल रहा होगा तो इस सपोर्ट का हम क्या करेंगे, रिस्क करेंगे और चौवन हज़ार पाँच सौ के स्टॉप लॉस हंटिंग को ट्रेड करेंगे। इस साइकोलॉजिकल लेवल का टारगेट हम रखेंगे चौवन हज़ार छः सौ पचास के आसपास का। ठीक है, इस तरीके से यहाँ पर।
अगर मान लेते हैं कि कल मंथली expiry में Bank Nifty में गैप डाउन ओपन होता है तो ये सपोर्ट हमारे लिए रेजिस्टेंस बन जाएगा और इस रेजिस्टेंस के नीचे अगर हम 15 मिनट सस्टेन करते हैं तो हमारे लिए सेल ऑन राइज फॉर्म पर हम काम करेंगे। हमारे लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस रहेगा, हमारा माइंडसेट रहेगा कि हम हमेशा सेल साइड का प्लान करेंगे। लेकिन याद रखना कि बड़ा ट्रेंड हमारा अप ट्रेंड है और ये पूरा प्राइस करेक्शन रहेगा, तो प्राइस करेक्शन हम लोग एक लॉट से ज़्यादा इंक्रीज नहीं करेंगे, ठीक है, भले ही कुछ हो जाए। तो ये हमारा रिस्क मैनेजमेंट रहेगा। अगर हम यहाँ पर गैप अप ओपन होते हैं तो गैप अप के साथ में trend is your friend, trend का जो डायरेक्शन है कंट्रोल बायर्स का है, तो वहाँ पर हम चौवन हज़ार पाँच सौ के साइकोलॉजिकल लेवल का एसएल हंटिंग देखेंगे। चौवन हज़ार दो सौ का सपोर्ट हमारा बन जाएगा, इसी सपोर्ट का हमारा रिस्क रहेगा और इसी स्ट्राइक प्राइस के कॉल ऑप्शन में हम काम कर लेंगे, चौवन हज़ार छः सौ तक का हम टारगेट रख लेंगे, ठीक है, इस तरीके से रहेगा अगर gap up gap down open होता है तो। अगर बड़ा गैप डाउन ओपन होता है, पाँच सौ से ज़्यादा अगर गैप डाउन ओपन हो गया या फिर बड़ा गैप अप ओपन होता है, पाँच सौ से ज़्यादा अगर गैप अप ओपन हो गया, तो हम इस केस में नज़दीकी रेजिस्टेंस और सपोर्ट को ट्रेड करते हैं। लेकिन अगर बड़ा गैप अप ओपन होगा तो रेजिस्टेंस पता नहीं रहेगा, लेकिन हमको सपोर्ट पता रहेगा, तो चौवन दो सौ का हमारे लिए सपोर्ट रहेगा। इस सपोर्ट पे हम जो है बाई ऑन डिप करेंगे, ठीक है। अगर बड़ा गैप डाउन ओपन हो गया तो हमारे लिए रेजिस्टेंस बन जाएगा, यहाँ पर तिरपन हज़ार आठ सौ का लेवल हमारे लिए रेजिस्टेंस बनेगा और सपोर्ट बन जाएगा हमारे लिए तिरपन हज़ार दो सौ, तिरपन हज़ार का ये जोन हमारे लिए सपोर्ट बनेगा। तो हम इस सपोर्ट पे जो है अगर बुलिश डायरेक्शन बनता है तो बाई ऑन डिप की स्ट्रेटजी पर काम करेंगे। ये ट्रेंडिंग सपोर्ट हमारे लिए मिल रहा है, जो है इस ट्रेंडिंग सपोर्ट का हमारा रिस्क बनेगा। तो अगर ये गैप डाउन बड़ा होता है तो बड़े गैप डाउन के साथ में ही याद रखना कि हमारा प्राइस करेक्शन हो सकता है। तो इस तरीके से रहेगा। तो हमें यहाँ पर हमें Bank Nifty में ऐसे ही काम करना है। तो हम लोग क्या करेंगे, इस तरीके से बाई ऑन डिप की स्ट्रेटजी, यहाँ पर सेल ऑन राइज की स्ट्रेटजी, ठीक है, और इसके बीच में हम ऑप्शन सेलिंग करेंगे। तो ये हमारा Bank Nifty का प्लानिंग रहेगा कल के लिए। इसके बाद Nifty को देखते हैं। Nifty में आपको पता है कि Nifty में जो हमने आपको सिखाया हुआ है कि Nifty पास में किसके ट्रेड कर रहा है, रेजिस्टेंस के पास में ट्रेड कर रहा है, जो कि छब्बीस हज़ार का एक साइकोलॉजिकल लेवल है, ठीक है। कंट्रोल कौन कर रहा है, बायर्स कंट्रोल कर रहे हैं। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा जो है प्रोबेबिलिटी थी कि छब्बीस हज़ार का एक स्टॉप लॉस कटे वापस अंदर आ जाए। तो बैंक जो nifty 50 है उसमें बहुत ज़्यादा जो है कुछ यहाँ प्रोबेबिलिटी नज़र नहीं आ रही थी कि कोई एक ट्रेंड पकड़े। अब देखिए हम लोग ट्रेंड ट्रेडर हैं, हम लोग क्लियर एक ट्रेंड को ट्रेड करते हैं, इस तरीके से ट्रेंड को ट्रेड करते हैं। ऐसे मार्केट को हम अवॉइड करते हैं क्योंकि हमारा प्रीमियम डिके हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। हम जब भी ट्रेंड में इंटर करते हैं हमारा प्रॉफिट होगा कि नहीं होगा वो बात की बात है, लेकिन हमारा कितना रिस्क इन्वॉल्व है ये पहले हमें डिसाइड करना होता है। इसको बोलते हैं रिस्क को कंट्रोल करना। तो इसलिए ज़्यादा इंटरेस्ट कुछ था नहीं मार्केट में, इसलिए हमने आपको मैसेज डाला था कि Bank Nifty तो टाइम करेक्शन में रहेगा। आज मार्केट भी टाइम करेक्शन में रहेगा क्योंकि हमने इस चीज़ को पहले ही जो है सीखा हुआ है कि अगर मार्केट पिछले कई दिन से अगर ट्रेंडिंग मोमेंटम दिया है तो अगले दिन ट्राई करता है वो होल्ड करने का, तो ये होल्ड वाला पोजीशन रहेगा। तो ऑटोमेटिक आपको रिस्क कम करना है लॉट साइज से, आ, बाकी ट्रेड मिलेगा तो करेंगे वरना नहीं। तो अब इसमें कैसे करना है हमें उसको समझते हैं। तो आज का जो हाई लगा है मतलब छब्बीस हज़ार को ऊपर क्लोज नहीं कर पाया है, तो हम लोग क्या करेंगे, इसको रेजिस्टेंस मान लेंगे। सेम वही कॉन्सेप्ट रहेगा nifty 50 में कि हमारे लिए रेजिस्टेंस है, हमारे लिए सपोर्ट है, इसके बीच में हम क्या करेंगे, ऑप्शन सेल करेंगे, ठीक है। रेजिस्टेंस पर कॉल ऑप्शन राइट करेंगे ओटीएम के स्ट्राइक प्राइस को, और सपोर्ट पर हम लोग पुट ऑप्शन राइट करेंगे ओटीएम के स्ट्राइक प्राइस पे। अगर ये फ्लैट ओपन होते ही अगर ये सपोर्ट बदलना शुरू करके छब्बीस हज़ार को ये पहुंचता है तो इस सपोर्ट लाइन का स्टॉप लॉस के साथ में छब्बीस हज़ार का एसएल हंटिंग होगा और टारगेट हमारा छब्बीस हज़ार एक सौ पचास का रहेगा पहला टारगेट। अगर ये रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन को फॉलो करते हुए अपना रेजिस्टेंस शिफ्ट कर रहा है और सपोर्ट को ब्रेकडाउन करता है तो हम यहाँ पर सेल ऑन राइज फॉर्म पर काम करेंगे। पच्चीस हज़ार जो है चार सौ पचास का हमारा यहाँ पर सेकेंड टारगेट रहेगा, ठीक है। और पहला टारगेट हम यहाँ पर लेंगे जो ये हमारा सपोर्ट बन रहा है छब्बीस हज़ार पच्चीस हज़ार छः सौ पचास का, तो ये पहला टारगेट, ये दूसरा टारगेट हम यहाँ पर लेंगे, सेल ऑन राइज फॉर्म पर काम करेंगे इस रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन का स्टॉप लॉस के साथ में, ठीक है। तो जब तक ऐसा सेटअप नहीं बनेगा, अगर फ्लैट ओपन होता है तो इसी सेटअप पर हम ऑप्शन बाइंग करेंगे। अगर फ्लैट ओपन हो गया तो अगर आप सेलिंग करना चाहते हो तो मॉर्निंग में आपको बड़ा प्रीमियम मिलेगा, आराम से आप ओटीएम के रेजिस्टेंस पे और सपोर्ट के जो है आप ओटीएम के कॉल पुट आप राइट करके आप बैठे रह सकते हैं इस जोन में, और इस जोन में इसकी क्लोजिंग हो जाएगी तो आपको जो है अच्छा खासा डीके मिलेगा। यहीं पर अगर हम देखें, अगर nifty 50 अगर गैप अप ओपन हो गया तो हमारे लिए बाई ऑन डिप की स्ट्रेटजी यहाँ पर रहेगा, क्योंकि ऑलरेडी बायर्स का कंट्रोल है यहाँ पर। तो हम यहाँ पर हमारे लिए रेजिस्टेंस बीकेम सपोर्ट रहेगा, इसी सपोर्ट का रिस्क लेंगे, छब्बीस हज़ार के जो है कॉल ऑप्शन में काम करेंगे। टारगेट हमारा छब्बीस हज़ार एक सौ पचास का, क्योंकि आगे रेजिस्टेंस पता नहीं है तो हम लोग क्या करेंगे, फॉलो करते रहेंगे मार्केट को, जहाँ तक हिट होगा हमारा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस वहाँ निकल जाना है हमें। अगर ये गैप डाउन ओपन होता है तो हमारे लिए सपोर्ट बीकेम रेजिस्टेंस हो जाता है, और पंद्रह मिनट अगर सस्टेन करता है तो हम सेल ऑन राइज के फॉर्म पर काम करेंगे। यहाँ पर बड़े गैप अप के साथ में अगर nifty 50 200 पॉइंट के साथ गैप अप होता है या फिर 200 पॉइंट के साथ अगर गैप डाउन ओपन होता है तो इस केस में हम नज़दीकी सपोर्ट रेजिस्टेंस को ट्रेड करते हैं। अगर बड़ा गैप ओपन होता है तो रेजिस्टेंस हमको पता नहीं है, लेकिन सपोर्ट पता है, छब्बीस हज़ार का हमारा सपोर्ट हो जाएगा और रेजिस्टेंस जहाँ पर मार्केट लेगा उस दिन का हमारे लिए रेजिस्टेंस बनेगा। बड़े गैप डाउन में हमारे लिए सपोर्ट बन जाएगा पच्चीस हज़ार छः सौ पचास और पच्चीस हज़ार चार सौ पचास का रेजिस्टेंस बन जाएगा हमारे लिए पच्चीस हज़ार आठ सौ पचास का, ठीक है। तो इसका मतलब गैप डाउन ओपन होगा तो हम hundred percent sell on rise करेंगे, गैप अप होगा तो बाई ऑन टिप करेंगे और बीच में हम लोग क्या करेंगे, ऑप्शन सेलिंग कर लेंगे। ये nifty का प्लानिंग रहेगा, ठीक है। बस इतना ही सिंपल रहेगा आ, मार्केट को ट्रेड करने के लिए। अब आपको याद होगा कि हम लोग ट्रेंड को फॉलो कर रहे हैं, ट्रेंड is your friend. तो फिर यहाँ पर अगर हम ट्रेंड को अगर देख रहे हैं तो यहाँ पर एक दो तीन यहाँ पर मार्केट को होल्ड होना चाहिए, तब यह पांचवा वेव बनेगा। तो अभी हम लोग किस वेव में हैं ये पहले आप आइडेंटिफाई करिए। ट्रेंड आपने देखा, अब ट्रेंड ट्रेंड के बाद वेव देख रहे हो, अब हम करेक्शन वेव में जाएंगे या तो टाइम या तो प्राइस में। तो ये पूरा हमारा टाइम करेक्शन रहेगा और इधर इस वेव का आप देख लीजिए 50% कहाँ आ रहा है, हमारे लिए प्राइस करेक्शन रहेगा। इसके बाद फिर हम नए वेव को ट्रेड करेंगे। तो अगर प्राइस करेक्शन करता है तो ज़्यादा स्ट्रांग रहेगा, अगर टाइम भी बिता करके निकलता है तो हमको वेट करना पड़ेगा।
ठीक है, तो ये पूरा है। और डेली टाइम फ्रेम पे आप देख रहे हो मार्केट अप ट्रेंड को यहाँ पर सपोर्ट जो है लेते हुए ट्रेंड लाइन का ऊपर के मूव कर रहा है। एक दो तीन चार पाँच इस तरीके से ये मूव करने वाला है। तो ये पांचवी वेव को आपको ट्रेंडिंग मोमेंटम में देना है। देखिए एक ट्रेंड आया, फिर प्राइस करेक्शन आया, फिर ट्रेंड आया यहाँ पर, फिर अब प्राइस करेक्शन आएगा, फिर टाइम करेक्शन आएगा, कोई भी करेक्शन आ सकता है, फिर ट्रेंड आएगा। तो हम लोग ट्रेंड को देखेंगे तो अभी इंपल्सिव वेव बाकी है करेक्शन के बाद, तो यहाँ पर हम लोग जो है अभी करेक्शन वेव में हैं। तो ज़्यादातर जो बिगनर ट्रेडर होते हैं वो नए ट्रेडर होते हैं वो करेक्शन वेव में ही बहुत बड़ी बड़ी क्वांटिटी से ट्रेड करते हैं, क्योंकि उनके अंदर फियर ऑफ मिसिंग आउट होता है और पहले ट्रेड लेकर के वो लोग यहाँ पर लॉस कर लेते हैं। जब ट्रेंडिंग मोमेंटम आता है तो फिर वो मिस करते हैं और ट्रेड नहीं कर पाते हैं या फिर रिवेंज मोड पर रहते हैं वो लोग। तो हमें ऐसा नहीं करना है, ठीक है। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे, आप लोगों को जो है बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। और ठीक है, तो कल मैं आपको फिर से अपडेट दे दूंगा, क्योंकि Bank Nifty की मंथली expiry है तो ज़्यादातर लोग मंथली expiry में लोग फंसते हैं, ठीक है, बड़ी क्वांटिटी से ट्रेड करते हैं। अगर कुछ कहीं Traping होगा तो मैं ज़रूर मैसेज डाल दूंगा। Origanal Telegram channel का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जो है ज्वाइन कर सकते हैं। या फिर जो है आप जो हमने एक नया प्रोग्राम चालू किया है, आप इसी का मैसेज देख करके आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पर आपको बहुत हेल्प होगा, लाइव मार्केट में आपको सपोर्ट मिलेगा, ठीक है। ट्रेड कहाँ पर करना है, उसके पीछे का क्या लॉजिक है, कैसे करना है, कैसे निकलना है ट्रेड से, कैसे प्रॉफिट बुक करना है, सब कुछ आपको वहाँ पर अपडेट मिलता रहेगा, तो आप जा करके ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी कैसा लगा आपके वीडियो, कैसा लगा एनालिसिस, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आप यहाँ तक वीडियो को देखें तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें, ठीक है। शेयर कीजिए उन दोस्तों को जिनको इसकी ज़रूरत है। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।